क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trustworthy channel study for civil services पे आज आपके समक्ष लेके आ गए हैं ट्वेंटी April का current affair, हिंदी इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में, और प्री और मेंस के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसको आप लोग पूरा देखिए। UPSC, UPSC का EPFO, other state PC examination से संबंधित जो हमारे आज के टॉपिक्स हैं बेहतरीन। देखिए, आर्ट एंड कल्चर से पहला खजुराहो मंदिर, अगला है आपका economy संबंधित, economy ऑफ स्कीम से संबंधित, सोशल स्कीम से startup India seed fund scheme, ठीक। तीसरा जो है हमारा कि Human Rights Watch एक एनजीओ है, इसने कहा है कि Xinjiang जो एक चाइना का प्रोविंस है वहाँ पे काफ़ी ह्यूमन राइट्स के वॉलेशन क्राइम्स वाइम्स हो रहे हैं, तो हमें एक प्रोब करना चाहिए, ठीक, उसकी जांच होनी चाहिए। तो ये आपका इंटरनेशनल रिलेशन और ह्यूमन राइट्स और उन सारी चीज़ों से हो गया, polity से भी संबंधित हो गया, ठीक। अगला टॉपिक है हमारा ब्रिटेन द्वारा Britcoin डिजिटल मुद्रा, Britcoin डिजिटल मुद्रा का जो है कंसिडर किया जा रहा है एज ए digital currency, ठीक। तो ये आपका economy हो गया। अगला जो हमारा टॉपिक है वो है आपका India और Germany ने मिलकर एक समझौता किया है कि वो सिटी से जो है आपका प्लास्टिक जो चला जाता है मरीन environment में, समुद्र में, ठीक है, वो नहीं जाने देंगे, उससे लड़ेंगे, इसके लिए एक समझौता किया गया है। ये आपका हो गया environment से रिलेटेड, ठीक। India और Germany के बीच में आईआर international relation से रिलेटेड भी, तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट इस तरीके से सब्जेक्ट वाइज आप देख रहे हो कि हमें आज टॉपिक पढ़ने और साथ में हमारे दो MCQ तो होते ही हैं जो कि बहुत ज़्यादा फेवरेट हैं हमारे, ठीक। कैसे एग्जाम में क्वेश्चन करना है ये इसमें हम जानते हैं। आज जो है हमारा इंपॉर्टेंट डे भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है भाई, विश्व पृथ्वी दिवस, ठीक। इसको कौन करता है? World wide wide fund for nature. और 22 अप्रैल क्या है? World Earth Day, ठीक। हमारे लिए एक और आप लोग के लिए जो है एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि रिमाइंडर है, UPSC 2021 और EPFO का 2020 का कंप्लीट पेड ग्रुप चल रहा है, जिसमें कि टेस्ट सीरीज, स्टडी मटेरियल और वन टू वन डिस्कशन आप लोग के लिए होता है। अगर आप लोग कंप्लीट पेड ग्रुप नहीं लेना चाहते हैं, सिर्फ टेस्ट सीरीज भी ले सकते हैं। इसमें आप लोगों को sectional test, full length test और वीकली टेस्ट भी मिल जाएंगे, ताकि आप लोग आसानी से जो है आ, मतलब टेस्ट को करते हुए अपनी गलतियां करें और उसमें सुधार करें और जो है एग्ज़ाम के लिए तैयार हो जाएं। तो अगर आप लोग को ज्वाइन करना है तो इन नंबर्स पे कॉल करिएगा, eight five six four double eight zero five three zero, nine six nine six zero double six zero eight nine पर। UPSC और EPFO दोनों के एग्ज़ाम्स के लिए आप लोग कॉल कर सकते हैं। देखिए खजुराहो मंदिर अब क्या है, यहाँ पर क्या हुआ है समझते हैं। पर्यटन मंत्री, ठीक, जो आपके हैं, उन्होंने एक देखो अपना देश वेबिनार सीरीज चलाई, मतलब वेब पे, इंटरनेट पे चल रहा था, ठीक। टूरिज्म को बढ़ावा देना, ये तो आप समझ ही रहे हो। और इसका नाम जो रखा देखो अपना देश वेबिनार सीरीज में, इसका जो पचासीवा संस्करण था उसमें Khajuraho temples of architectural splendour, ठीक, Khajuraho जो है में बने मंदिरों की वास्तुशिल्पीय भव्यता, ठीक। तो ये इसका नाम था और सत्रह अप्रैल को ये हुई थी, समझ में आ गई। टूरिज्म बढ़ाना है, Khajuraho temples art and culture से रिलेटेड है, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत, इसके भी फोटो में दिखाऊंगा, वहाँ के आर्किटेक्चर क्या है सब कुछ जानेंगे, ठीक। देखिए इसका की पॉइंट क्या है, देखो अपना देश जो वेबिनार है ये भारत का एक भारत श्रेष्ठ भारत अभियान आप जान रहे हो ना, ठीक। तो ये इसी का पार्ट है, एक भारत श्रेष्ठ भारत जो है, इसको रिवाइज करना है आप लोगों को आज। ये स्कीम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म की है। और इसमें ये दिखाया जाता है कि भारत की जो विभिन्न, जो विविध, जो विविधता है, रिच कल्चर है, वो उसको दर्शाता है, एक भारत श्रेष्ठ भारत, ठीक। और खजुराहो मंदिरों के बारे में जान लेते हैं। भाई साहब क्या गजब मंदिर है। इसमें मोन्यूमेंट आप समझो कि एक तो ये हिंदू टेम्पल्स भी हैं इसमें और जैन टेम्पल भी है, ठीक। जैन भी है, हिंदू टेम्पल भी है, दोनों है। कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में है, छतरपुर डिस्ट्रिक्ट में। अगर झांसी के वो आप दक्षिण पूर्वी हिस्से में जाओगे तो 175 किलोमीटर दूर है खजुराहो, ठीक। और इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट यानी कि यूनेस्को के द्वारा विश्व धरोहर स्थल भी बनाया गया था 1986 में। आप लोग से मैंने रिक्वेस्ट की थी कि पूरे वर्ल्ड हेरिटेज जो साइट्स हैं उनको अच्छे से पढ़ लीजिएगा प्लीज़, क्योंकि ये UPSC को क्वेश्चन इनमें से पूछता है। और ये किस शैली पे बना हुआ है? देखिए नॉर्दर्न इंडिया में होता है नगरा स्टाइल, ठीक। सदर्न इंडिया में यानी दक्षिण भारत में होता है आपका शिखर स्टाइल, और जो बीच में है वो कौन सा है? Vesara style of temple architecture, मतलब कि जो स्थापत्य शैली है मंदिरों की वो उस, ये तीन तरीके की, नॉर्थ में नगर, साउथ में शिखरा और जो है शिखर, और जो है बीच में कर्नाटका इधर साइड में वेसारा, ठीक। ये हो गया। लेकिन खजुराहो कौन सा है? वो है नगर स्टाइल जो है स्थापत्य शैली का, ठीक। अब देखिए इसमें एक चीज़ और भी है, इसमें इरोटिक स्कल्पचर्स भी हैं, ठीक, कामुक मूर्तियाँ भी हैं, जाइए देखिए वहाँ जाकर, और इसको मतलब आर्ट एंड कल्चर के उससे देखिएगा और किसी तरीके से नहीं। खजुराहो मंदिरों का निर्माण जो है 950 से 1050 ईस्वी में हुआ था, चंदेल राजवंश ने कराया था, चंदेल डायनेस्टी ने करवाया था, ठीक है। एक एक चीज याद करते चलिए। और इसमें तीन समूह हैं, एक पूर्वी है, पश्चिम है, दक्षिणी है। तो कौन सा बचा? नॉर्थ नहीं है, तो इसको याद कर लो। अगर वहां पे कहे कि इसमें तीन समूह है, नॉर्थ साउथ और पश्चिम, तो नहीं, नॉर्थ वाला इसमें नहीं है। ऐसे याद रखा करो, ऐसे क्वेश्चन बनते हैं। इसके बारे में जिक्र जो है सबसे पहले कब हुआ? आपका अबू रिहान अल बिरोनी 1022 में और इब्न बतूता 1335 में इन्होंने इसका वर्णन किया था, ठीक। और इसकी नक्काशी जो है आपकी विशिष्ट अद्भुत स्थापत्य कौशल है, यानी कि आर्किटेक्चरल और स्कल्पचर बहुत ही बेहतरीन है, जो कार्विंग्स हैं, नक्काशी है, बहुत ही बेहतरीन है, मैं आपको बता रहा हूँ, प्लीज़ एक बार ज़रूर देखने चाहिए। और इससे जो है भारत के ही नहीं, जो है इंटरनेशनल सैलानी भी वहाँ पे आते हैं। रिवाइज डब्ल्यू एच एस, मैं भूल जाता हूँ इसलिए मैंने अब लिख रहा हूँ इसे कि आप लोगों को डब्ल्यू एच एस क्या है, आपका विश्व धरोहर स्थल यानी कि वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स। और एक ही बात निकलती है, इसको देखिए खूबसूरत मंदिर को, क्या बात है, देख रहे हो आप, ये देखो, वाओ, बहुत ही सुंदर है यार ये। इसको प्लीज़ ज़रूर इसको देखिए और चाहे तो अभी आप पिक्चर्स भी दे सकते हैं सर्च करके, ठीक। आप लोगों के लिए रिवाइजन क्या होमवर्क है, वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स को रिवाइज करना है। अगला जो हमारा टॉपिक है वो है startup India seed fund scheme. ये economy से संबंधित भी है और सोशल स्कीम भी है। Startup India आप लोगों को पता ही है, ठीक, कि उद्यमिता को बढ़ाना है, लोगों जो नए नए लोग हैं, आइडिया है, उस आइडिया को जो है एक फलता फूलता बिजनेस बनाने के लिए जो स्कीम बनाई गई उसका नाम है Startup India. अब इसको फलता फूलता बिजनेस बनाने के लिए बीच में चाहिए बहुत सारी चीज़ें, ठीक। तो उसमें एक सीड फंड जो है, मतलब आपके पास आइडिया है लेकिन बिना पैसे के क्या वो आइडिया बढ़ सकता है आगे? बहुत ही मुश्किल है यार, करोड़ों में एक हो जाएगा, लेकिन गवर्नमेंट स्कीम ऐसी चलाए तो वो जो करोड़ों आइडिया है ना उसमें से कम से कम मैं कहता हूँ लाख आइडिया हो जाएंगे, तो ये बहुत बड़ी बात होगी। तो सीड फंड एक बहुत ही महत्वपूर्ण, मतलब कि सबसे मतलब होता ना रूट जैसे होती है, तो रूट एक बीज हम बो सकते हैं, बीज वाला फंड जो है वो उसको कहते हैं। इसमें ये नहीं कि बीज खरीदने के लिए फंड दे रहे हैं। कहीं एक कोई पूछा था कि सर इसमें क्या बीज खरीदते हैं क्या, उसके लिए पैसा दिया? नहीं यार, इस आइडिया के लिए शुरुआती दौर का इसमें फंडिंग की जा रही है, वो मतलब है कहने का, ठीक है, भावनाओं को समझो। तो ये वाली चीज़ है। और इसमें अब कौन सा मंत्रालय है, मंत्रालय यहाँ पे आ रहा है, कॉमर्स, वाणिज्य और इंडस्ट्री। उसके मंत्री कौन है? पीयूष गोयल। उन्होंने ये लॉन्च किया है startup India seed fund scheme. इससे रिलेटेड मैंने दो पिक्चर आज इसमें जोड़ी हैं, बेहतरीन आपको समझ में आ जाएगा। उपरोक्त स्कीम के बारे में अबाउट इट अगर आप समझो तो इसमें क्या है, फाइनेंशियल असिस्टेंस दिया जाएगा स्टार्टअप को, जैसे उन्होंने बताया, लेकिन उनको कुछ दिखाना पड़ेगा स्टार्टअप को, ठीक है, दिखाना पड़ेगा क्या क्या, प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट कि उनकी अवधारणा क्या है, ठीक, प्रोटोटाइप का विकास, डेवलपमेंट कुछ बनाए हो भाई, प्रोडक्ट ट्रायल जो आपका उत्पाद परीक्षण, मतलब कि कोई प्रोडक्ट आप बनाना चाह रहे हो जो भी आपके आइडिया संबंधित है वो, ठीक, मार्केट एंट्री। अगर प्रोडक्ट ट्रायल में मैं आपको बताऊं तो बहुत ही सिंपल, एक स्टार्टअप बना चाय से रिलेटेड, तो वहाँ पे कहेंगे भैया प्रोडक्ट ट्रायल दिखाओ, चाय बना के दिखाओ, आसान एग्जाम्पल समझने के लिए, ठीक। मार्केट एंट्री कैसे होनी है, कमर्शलाइजेशन कैसे करोगे, ये सारी चीज़ें जो है आपको जब आप इसको श्योर करोगे तो आपको फंडिंग मिलेगी, ठीक। और इससे रिलेटेड देखिए नौ सौ पचास पैंतालीस करोड़ रुपया दिया गया है, चार साल में बांटा जाएगा, फंडिंग सीड फंडिंग की जाएगी जो एलिजिबल स्टार्टअप होंगे। एलिजिबल स्टार्टअप कौन होंगे? जिसको D I I P T करेगा, ठीक। डी इसका क्या फुल फॉर्म है, एक सेकेंड, भूल जाता हूँ मैं, ये है DPIIT है, sorry, department for promotion of industry and internal trade, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट संस्था है मेरे भाई ये, ठीक। इसको आपको क्या करना है, इसको रिवाइज करना है, इसके वेबसाइट पे जाके अबाउट अस पढ़िए इसके बारे में, ठीक। ठीक, तो हम लोग देखिए यहाँ पे थे, अरे ऊपर ही निकल गए, ये आ गया। देखिए चार साल तक करना है, जो एलिजिबल स्टार्टअप मतलब DPIIT के द्वारा जो है जो चुनी जाएंगी वो एलिजिबल स्टार्टअप होंगे, और इनको थ्रू एलिजिबल इंक्यूबेटर, आज इंक्यूबेटर को भी अच्छे समझाऊंगा, उस दिन मैंने इंक्यूबेटर एक्सीलेटर आप लोगों को बताया था, आज एक पिक्चर के थ्रू समझाऊंगा तो ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा। अक्रॉस इंडिया, पूरे इंडिया की यह स्कीम, और इस स्कीम के अंदर इनका एस्टिमेट है कि करीबन छत्तीस सौ स्टार्टअप को समर्थन मिलेगा तीन सौ इंक्यूबर इंक्यूबेटर के माध्यम से, ठीक। Startup India अगर फंड स्कीम इसके बारे में अगर जाने तो ये पीएम मोदी जी ने अनाउंस करी थी जनवरी 2021 में, और इसमें ये कहा था कि जो नए नवोदित उद्यमी हैं, ठीक है, मतलब नए एंटरप्रेन्योर हैं और स्टार्टअप हैं और चाहते हैं कि वो अपने नवीन विचारों को आगे बढ़ाना चाहते हैं, उनकी मदद की जाएगी। और देखिए अब जब ये स्कीम बनाई गई है तो इसकी निगरानी, इसका निष्पादन, एग्जीक्यूशन करने के लिए, मॉनिटरिंग करने के लिए एक एक्सपर्ट एडवाइजरी कमेटी बनाई जा रही है। एक्सपर्ट एडवाइजरी कमेटी बनाई जा रही है, ठीक है, जो कि गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट की तरह के द्वारा बनाई जाएगी, और ये रेस्पॉन्सिबल होगी कि ये निगरानी करेगी इस पूरी स्कीम की, निष्पादन को देखेगी एग्जीक्यूशन सही से हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक, ये वाली चीज़ है। अब इसमें देखो ग्रांट दिया जाएगा। अब देखो अगर आप इसको ऐसे पढ़ते, मैं वैसे क्वेश्चन पूछने वाला था, भूल गया। अगर ये क्वेश्चन बोला गया यहाँ पे कि विशेष सलाहकार समिति जो EAC ऊपर बताया गया, चयनित पात्र जो पात्र जो मतलब एलिजिबल है इंक्यूबेटर को पाँच करोड़ रुपए तक का अनुदान प्रदान किया जाएगा। अब वहाँ पे अगर स्टेटमेंट में वो कहते हैं कि लोन दिया जाएगा पाँच करोड़ रुपए का, तो अगर आपने पढ़ा है, इस चीज़ पे ध्यान दिया, तो आप वहाँ पे कुछ समझ जाओगे ना यार ये ये गलत है कि नहीं समझ जाओ। तो इस ऐसी चीज़ को आपको ध्यान देना चाहिए कि नहीं ध्यान देना चाहिए। ग्रांट है, ठीक, पाँच करोड़ का किसको दिया जाएगा, एलिजिबल जो है इंक्यूबेटर को दिया जाएगा, स्टार्टअप को नहीं दिया जा रहा है, ठीक। जिसको सेलेक्ट किया जाएगा किसके द्वारा, यानी इंक्यूबेटर को कौन सेलेक्ट कर रहा है, EAC। इस तरीके से पढ़िए प्लीज़, एक एक चीज़ पे ध्यान देते हुए। अब देखिए इंक्यूबेटर क्या होता है ये समझ लेते हैं पहले। इंक्यूबेटर किस तरीके से मदद करता है। कोई स्टार्टअप है उसके पास, इंक्यूबेटर के पास गया, बिजनेस इंक्यूबेटर के पास, तो उसको देखो क्या है, सीड फंडिंग देगा, ठीक। अब गवर्नमेंट ने क्या है, startup India stand seed funding है, इस इसके अंतर्गत कई सारे एक इंक्यूबेटर बना दिया एक्स वाई जेड, ठीक, इसके ये जो है इसको सीड फंडिंग दे रहा है, ठीक है। और इसको कौन जो है एलिजिबल, मतलब इसको सेलेक्ट कर रहा है ई ए सी इंक्यूबेटर को, E A C expert advisory काउंसिल, ठीक। तो ये सीड फंडिंग कर रहा है, ये इन्वेस्टर से मिलवाएगा, मेंटोर करेगा, जैसे मैं आप लोगों को गाइड करता हूँ, टेक्निकल असिस्टेंस करेगा, नहीं बेटा ये नहीं ऐसे क्या चीज़ करिए, इन आपका बौद्धिक संपदा के बारे में बताएगा, मार्केट की एक्सपर्टीज सिखाएगा, ठीक है। नया आइडिया लेके आए, लेकिन सिर्फ आइडिया है ना आपके पास, इन सब चीज़ों को सिखाने के लिए इंक्यूबेटर है, नेटवर्किंग, शेड ऑपरेशनल कॉस्ट क्या है, इन इनएक्सपेंसिव मतलब खर्चा कम, एक ही बिल्डिंग में आपको दे दिया, कई सारे स्टार्टअप हो गए, अलग से अगर वो लोग अपनी दुकान खोलते, बिल्डिंग में किराया लेते तो ज़्यादा महंगा पड़ता। ये सारी चीज़ें इनको फ़ायदे होते हैं इंक्यूबेटर के थ्रू। अब देखिए यहाँ पे पिक्चर के थ्रू समझ लेते हैं how startup India stand seed fund ये कैसे ऑपरेट करेगा, ठीक। इसमें जो है सीड फंड दिया जाएगा जो कि डिस्पर्स किया जाएगा एलिजिबल स्टार्टअप को थ्रू एलिजिबल इंक्यूबेटर, जो मतलब पात्र इंक्यूबेटर जिसको ई ए सी, अब तो याद हो गया ना, ई ए सी जो, जो है सेलेक्ट करेगा, वो इनको जो एलिजिबल स्टार्टअप होंगे, एलिजिबल स्टार्टअप कौन से होंगे, जिसको कि D P I I T recognise करेगा, ठीक। आपका department for promotion of industrial and trade, ये नोडल डिपार्टमेंट है इस स्कीम के लिए, ठीक है। ये जो है आपको इसके बाद ई ए सी के पास जाएगा जो कि एक्सपर्ट एडवाइजरी कमेटी है, इसमें गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव भी होंगे और इंडस्ट्री के एक्सपर्ट भी होंगे, ध्यान रखो, ठीक। गवर्नमेंट के अब इंक्यूबेटर जो होगा वो गवर्नमेंट का भी हो सकता है, नॉन गवर्नमेंट का भी हो सकता है। तो अगर आपसे ई ए सी में पूछ लिया जाए कि इसमें सिर्फ गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव होंगे तो ये गलत हो जाएगा, ठीक। उसी तरीके से इंक्यूबेटर से संबंधित पूछ ले कि दो पढ़ते समय एग्जाम क्वेश्चन को अपने दिमाग में बनाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि फाइनली एग्जामिनर भी यही करता है, क्वेश्चन बना के फिर आपसे क्वेश्चन पूछता है एग्जाम में। तो अभी से आप भी आदत डालो तो सरप्राइजेस आपके पास कम होंगे, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपके सही होंगे, तो ठीक। तो इंक्यूबेटर में गवर्नमेंट वाले भी हो सकते हैं और असिस्टेड भी हो सकते हैं और नॉन गवर्नमेंट वाले भी हो सकते हैं, और करीबन दो तीन साल करीबन पहले से मतलब वर्क कर रहे हों। और स्टार्टअप जो हैं D P I I T इसको रिकॉग्नाइज करेगा, मान्यता देगा, और incorporated less than two years ago, मतलब इनकॉर्पोरेटेड का मतलब समझते हो, मेमोरेंडम ऑफ एग्रीमेंट, ये सब जो है उन्होंने किया हो, दो साल अभी नहीं हुए हो जब इनका एम ओ ए साइन हुआ हो, तो उसको उससे जो कम वाले होंगे सिर्फ वही स्टार्टअप इसमें एलिजिबल हैं, ध्यान रखना। पाँच साल अगर कह दे तो वो गलत हो जाएगा। इसका महत्व क्या है? महत्व देखिए आपको मैंने ऊपर बताया, फिर बता दे रहा हूँ यहाँ पर। Startup India seed फंडिंग जो है आपको जो है सीड फंडिंग देगा, पहली बात तो यही हो गया। आपके अंदर नवाचार को बढ़ावा मिलेगा कि आप इनोवेशन सोचोगे ना यार, नई नई चीज़ें यार, ठीक, सपोर्ट करोगे ट्रांसफॉर्मेटिव आइडियाज़, कोई समस्या है उसमें ट्रांसफॉर्मेशन लाना चाहता है उसके, उसको जो है सपोर्ट मिलेगा, बल मिलेगा कि हाँ भाई ऐसा नहीं है कि हम खाली आइडिया सोचें तो वो आगे जा ही नहीं सकता। और इसमें जो है इसका कार्यान्वयन में फैसिलिटेट किया जाएगा, स्टार्टअप रेवोल्यूशन एक हो सकता है चालू, काफ़ी बड़ी बात है। और देखो ये है कि ये स्कीम एक स्टार्टअप इकोसिस्टम बना देगा, मतलब कि स्टार्टअप पारिस्थितिकी तंत्र बनाएगा। और पर्टिकुलरली यहाँ पे फोकस कहाँ पे हो रहा है, टीयर टू और टीयर थ्री टाउन्स में।
सिटीज़ में। ये इंपॉर्टेंट है, इसकी मैंने डेफिनेशन यहाँ पे लेके आया हूँ, आरबीआई द्वारा दी गई है ये, ठीक है, आरबीआई द्वारा दी गई है और सेंसस 2001 की है ये, ध्यान रखना। कोई कहे कि यार 2011 में दी गई, नहीं, 2001 में। क्या है भी बताता हूँ। और विच आर ऑफन डिप्राइव्ड, जो टीयर टू और टीयर थ्री वाले टाउन होते हैं ज़्यादातर ये डिप्राइव होते हैं, यहाँ पे फंडिंग वंडिंग नहीं मिल पाती। अब देखो टीयर टू टीयर थ्री जो है बार बार पूछा जा रहा है, बार बार आता है, आप लोग कभी उसको खोज के देखते हो कि क्या चीज़ है, यही UPSC पूछ लेगा। टीयर वन में वो, अब देखिए सबसे पहले टीयर सिक्स जहाँ पे पाँच हज़ार से कम जनसंख्या है, पाँच, पाँच हज़ार से दस हज़ार के बीच में जनसंख्या है। टीयर फोर दस हज़ार से उन बीस हज़ार के बीच में, ठीक। टीयर थ्री कौन सा है, बीस हज़ार से पचास हज़ार के बीच में जनसंख्या है। टीयर टू हो गए पचास हज़ार से एक लाख, और टीयर वन कौन सा होता है, एक लाख से ऊपर वाला, ध्यान रखोगे ना। इसी तरीके से यहाँ पे पॉज करके देख लीजिएगा रूरल सेंटर किसे कहते हैं, क्या क्या पॉपुलेशन की वो है, ठीक। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट था, स्कीम को इतनी बेहतरीन तरीके से किया, इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आ गया तो आप लोग का गलत नहीं होगा, ये मुझे मेरा जो है आप लोग से दावा है। देखिए अब अगला जो है Human Rights Watch, ये एक एनजीओ है, इसने कहा है कि चाइना में जो ये जिंगजियांग प्रोविंस है, ठीक, जिंगजियांग, ये मैपिंग भी करेंगे इसकी पूरी, जिंगजियांग जो प्रोविंस है इसमें उइघुर्स, आप लोग को मैंने इस, इसके बारे में कई बार बताया है, ठीक। उइघुर्स का जो है, जो एक ही मुस्लिम्स हैं और इनका एक ग्रुप भी है ई टी I am, ठीक है, ये टेररिस्ट ग्रुप है एक्चुअली, जो चाइना ने बोला है कि टेररिस्ट ग्रुप है, ईस्ट तुर्कमेनिस्तान इस्लामिक मूवमेंट नाम से है। तो ये मुस्लिम्स हैं, इनके ऊपर काफ़ी अत्याचार कर रहा है। तो जो Human Rights Watch है, जो कि आपका मानव, मानव जो अधिकार होते हैं उनके लिए काम करता है, तो वो ये कह रहा है कि हमें कुछ जांच करना है जिंगजियांग प्रोविंस में चाइना जो है क्राइम अगेंस्ट ह्यूमैनिटी कर रहा है, ठीक, तो इससे रिलेटेड है। तो चलिए मैपिंग पहले देख लेते हैं। यहाँ पे ये कई सारे जो है यहाँ पे इसके प्रांत हैं। जिंगजियांग प्रोविंस ये है, ये मतलब आपका सेंट्रल एशिया में उधर जाने का एक गेटवे भी है, इसलिए भी चाइना के लिए इम्पोर्टेंट है। तो इसकी जियोग्राफिकल लोकेशन इंपॉर्टेंट है, समझ में आई बात। दूसरा क्या है कि यहाँ पर जो है ये देखो, ये इंडिया वाला आ गया जो अक्साई चिन इसने लोग ले रखा है, पाकिस्तान आ गया, ठीक, तजाकिस्तान से ये मिलता है। और इसमें देखिए और कौन कौन से, ये लहासा हो गया जो तिब्बतन एरिया है ये पूरा, ठीक है। ये आपका जो है इंडिया देखिए, भूटान, ये बांग्लादेश हो गया, ये अरुणाचल प्रदेश है, ठीक है। ईस्ट चाइना सी देखिए ये आ रहा है, येलो सी, ठीक, कोरिया और इसके बीच में ईस्ट चाइना सी आ गया, साउथ चाइना सी आ गया। देखिए यहाँ पे जो है फिलीपीन से, वियतनाम से इसके जो है आइलैंड के डिस्प्यूट चलते रहते हैं, ठीक। इस फिलीपीन से कौन सा है, स्काराबाओ, स्काराबाओ नाम से है। आपका वियतनाम से कौन सा है, स्प्रातले एंड परासल।
स्प्राटली एंड परासल नाम के दो जो है आइलैंड डिस्प्यूटेड हैं इनके बीच में। ये ताइवान है, ठीक, ये हैनान है आपका, हांगकांग यहाँ पे है, गल्फ ऑफ टॉनकिन है यहाँ पर। तो इस तरीके से आपको जो है पूरा देखिए बोहाई हो गया ये, ठीक, मंगोलिया से जुड़ा हुआ है, रशिया यहाँ से, मंचूरियन प्लेटू है यहाँ पर अगर फिजिकल मैप में देखोगे, ठीक है। तो ये पूरी कहानी है यहाँ पे जो ह्यूमन राइट्स कह रहा है। अब इसमें चीज़ समझ लेते हैं कि Human Rights Watch जो है इसने कहा है कि मुस्लिम्स के कई सारे डिटेंशन सेंटर चल रहे हैं। अब देखो यहाँ पे क्या है, चाइना कह रहा है डिटेंशन, चाइना कह रहा है कि हमें अपनी देश की इकोनॉमिक आर्थिक व्यवस्था को बढ़ाना है, तो हमने प्रशिक्षण देने के लिए, <laughs> इकोनॉमिक प्रशिक्षण देने के लिए कुछ इंडस्ट्रियल जैसे आईटीआई होती है ना अपने, वैसे इन्होंने कुछ मतलब ट्रेनिंग सेंटर खोल रखे हैं। Human Rights Watch क्या कह रहा है कि ये डिटेंशन सेंटर है, यहाँ पे जो उइघर्स मुस्लिम जाते हैं वो वापस आते नहीं, उनको नज़रबंद कर दिया जाता है, ठीक। और इनके जो रिलीजियस प्रैक्टिसेस हैं, जो ये माइनॉरिटीज़ हैं, इनके जो भी वाले कार्य, उनको दबाया जा रहा है। मॉस्क वॉस्क का मस्जिद जो है पहले थे, देखा जा रहा है सेटेलाइट व्यू में, इमेजेस में, फिर बाद में है ही नहीं, सब ये ख़त्म कर रहा है धीरे धीरे, ठीक। और बताओ यार, पाकिस्तान जो अपने आप को बहुत बड़ा मुस्लिम का वो कहता है, इस्लामिक कंट्रीज़ का, वो चाइना के साथ में बैठ के जो है चाउमीन खा रहा है। तो ये कितनी मतलब डबल एक्चुअली पाकिस्तान में जो लोग जिनकी रोटी चल रही है इंडिया के खिलाफ काम करने के लिए, वही लोग पूरे उसको जो है अपनी मौज के लिए पूरी देश को बदनाम करते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं कि वहाँ के लोग हमसे कुछ अलग हैं, लोग अच्छे हैं, लेकिन जो मिलिट्री है वह है वहाँ की, जो आईएसआई है जो वो बहुत मतलब उनका एक ही वो है कि नफ़रत फैलाओ और रोटी अपनी खाओ, ठीक। तो ये वाली चीज़ है। तो ये जो है Human Rights Watch कह रहा है कि यहाँ पे ये डिटेंशन सेंटर है, यहाँ नज़रबंद किया जाता है। चाइना क्या बोल रहा है कि हम तो इसको इकोनॉमिक अर्थव्यवस्था को बढ़ाने के लिए ये हमने आईटीआई टाइप के खोले हुए हैं, ठीक। और Human Rights Watch ये बोल रहा है कि क्राइम अगेंस्ट ह्यूमैनिटी हो रहा है। समझना मेरी बात, ये थोड़ा सा यहाँ पे टेक्निकल है। क्राइम अगेंस्ट ह्यूमैनिटी हो रहा है जो कि डिफाइन किया गया है ट्रीटी में इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट में। अभी इसके बारे में नीचे मैंने पिक्चर जोड़ी है, अभी समझाऊंगा। इंटरनेशनल, ये पहले भी हम लोग पहले कर चुके हैं। इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट जो है उसमें क्राइम अगेंस्ट ह्यूमैनिटी, मानवता के खिलाफ अपराध के रूप में परिभाषित किया गया है इसका, ठीक। रोम स्टैच्यूट नाम से आप लोगों ने नाम सुना होगा, ट्रीटी जो है संधि है। लेकिन ये कह रहा है कि चाइना क्योंकि इस इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट का मेंबर नहीं है, और दूसरी बात यह है कि चाइना जो है आपका संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यानी कि यूएन security काउंसिल का मेंबर है, परमानेंट मेंबर है, तो ये वीटो भी कर सकता है। तो यहाँ इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट चले जाओ जहाँ का वो मेंबर नहीं है, और यूनाइटेड नेशन security काउंसिल में जहाँ का परमानेंट मेंबर है वीटो कर देता है, तो यहाँ कुछ होगा नहीं। हम आपसे ये गुजारिश कर रहे हैं कि ह्यूमन यूएन का ह्यूमन राइट्स कमीशन, जिसको अब बोला जाता है यूएन, बोला जाता है आपका यूएनएचसीआर, नहीं नहीं यूएन आपका एच आर सी, ठीक, United Nation Human Rights Council बोला जाता है। 2006 के बाद से अब इसको ह्यूमन राइट्स काउंसिल बोला जाने लगा है। तो कह रहा है Human Rights Watch, ठीक, जो कि एनजीओ है, कि भैया यहाँ पर एक ऐसा जो है कोई आप बॉडी बनाओ, निकाय बनाओ, ताकि हम इन्वेस्टिगेशन करें और इसमें प्रोब करें, जवाबदेही बना सकें इसके ऊपर, चाइना के ऊपर, ठीक। यहाँ से नहीं बच पाएगा। ह्यूमन राइट्स काउंसिल जो है इसके बारे में अभी बताऊंगा, ठीक। सारी पिक्चर आज जोड़ी हुई है, सब एक एक चीज़। पृष्ठभूमि बैकग्राउंड क्या है, एक मिलियन दस लाख पीपल करीबन जो है इन कैंप्स में है Human Rights Watch के अनुसार जिंगजियांग में, और मतलब अकॉर्डिंग टू फॉरेन गवर्नमेंट्स। लेकिन चाइना क्या है और यहाँ पे क्या Human Rights Watch क्या बोल रहा है जो एनजीओ है, कि यहाँ पे फोर्स्ड लेबर होता है, ठीक है, जबरन श्रम होता है, बेगार होता है। बेगार जानते हैं ना वर्ड, बेगार, ये फोर्स्ड लेबर से संबंधित है। भारतीय संविधान में फोर्स्ड लेबर से संबंधित कौन सा आर्टिकल है? तेईस है, ठीक। ऐसे ही इंटरलिंक करके जोड़ा करिए, ठीक है। फोर्स्ड लेबर होता है, बर्थ कंट्रोल होता है, मतलब उनकी जो है उनको आगे अपनी जनसंख्या नहीं बढ़ाने दे रहे हैं। लेकिन चीनी सरकार बोल रही है कि नहीं नहीं, ये सब गलत बात बोल रहे हो आप लोग, हम लोग ऐसा कुछ नहीं है, हम लोग इनको जो है जॉब के लिए ट्रेनिंग दे रहे हैं और साथ ही साथ जो कट्टरपंथ इनके अंदर लाया जा रहा है उसको जो है ख़त्म करने के लिए हम लोग ये कर सारे जो है ये कैंप बनाए हैं, ठीक। तो चाइना की ये बात है। अब समझ लेते हैं ये Human Rights Watch ये एक एनजीओ है और इंटरनेशनल एनजीओ है जो कि न्यूयॉर्क सिटी में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक। और ये आपका अनुसंधान करता है, एडवोकेसी करता है ह्यूमन राइट्स के लिए। इसके इसको पहले हेलसिंकी वॉच बोला जाता था, अब Human Rights Watch बोला जाता है। और नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, इसके फाउंडर जो है रॉबर्ट एल बेंस्टीन थे और जेरी लेबर, ये तीनों। इंटरनेशनल कोर्ट, क्रिमिनल कोर्ट में देखिए मैंने आपको बताया कि इसमें कुछ एक रोम स्टैट्यूट बनाया गया था उन्नीस सौ अट्ठानवे अट्ठानवे में। तब इसके अंदर जो है प्रोसिक्यूशन जो सीरियस इंटरनेशनल क्राइम्स होते हैं, जैसे कि जो आपका जेनोसाइड, ठीक, किसी एक मान लीजिए कोई एक एथनिक उसको ख़त्म कर दें, वॉर क्राइम मतलब वॉर हो रही है उसमें रेप हो रहा है, एक सबको मार दे रहे हैं, जो लोग जो आपका जो है जिनको वुंडेड हैं, जो जख्मी हैं उनको भी मार दे रहे हैं, तो ये सब वॉर क्राइम में आता है। क्राइम अगेंस्ट ह्यूमैनिटी जो कि यहाँ पे बोल रहा है Human Rights Watch कि चाइना कर रहा है यूघर्स के खिलाफ, ठीक, यूघर्स के खिलाफ। तो वो यहाँ पे कह रहा है कि इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट के अंदर तो ये डिफाइन है, लेकिन चाइना इसका मेंबर नहीं है, तो ये इसमें जाएगा नहीं, ये वाली चीज़ है। तो उसने कहा है कि हम लोग आपका यूएन का, एक मिनट यहाँ पे इसकी पिक्चर नीचे जोड़नी पड़ी थी, ये रही। तो ये कह रहा है कि आप लोग इसको human United Nation Human Rights Council में एक एक बॉडी बना दो जो कि जांच करे, ठीक। ये इसमें सैंतालीस मेंबर होते हैं, अलग अलग जो कॉन्टिनेंट वाइज हैं उनमें अलग अलग वो नंबर उनमें बटे हुए हैं, और सैंतालीस मेंबर ही रहेंगे इसमें, इलेक्टेड होते हैं तीन ईयर के टर्म्स में, और इसका हेडक्वार्टर जिनेवा में है।
इसमें जो है क्या है कि सैंतालीस मेंबर रहते हैं, लेकिन अलग अलग मतलब रोटेशन पे चलता रहता है। तो हर पूरे वर्ल्ड के जो है कंट्री और अच्छा जो सैंतालीस मेंबर होंगे इनको इलेक्ट कौन करेगा? यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली करेगा। ठीक, ये वाली बात है। और ये 2006 में बना है। प्रेसिडेंट इसके नज़ाहत शमीम है। जिनेवा अभी जो है, और जिनेवा स्विट्ज़रलैंड इसका हेडक्वार्टर है। आपका present organisation United Nation General Assembly है। पंद्रह मार्च 2006 को आया था, पंद्रह साल पहले। ठीक, तो ये कैसा लगा आप लोगों को? अगर अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। कुछ भी चीज़ में बचेगी नहीं, बैकग्राउंड बैकग्राउंड सब इसमें कवर किया जा रहा है। ठीक, अगला जो हमारा टॉपिक है economy से रिलेटेड, आपका digital currency से रिलेटेड, कि Britcoin से रिलेटेड जो है चीज़ यूके सोच रहा है। ठीक, इसका कॉन्सेप्ट बता देता हूँ। देखिए कितना बढ़िया, person of Indian origin Rishi Sunak जो है वहाँ के ट्रेजरी चीफ हैं यूनाइटेड किंगडम के। ठीक, उन्होंने कहा है कि ब्रिटिश अथॉरिटी जो है वो एक नई digital currency के बारे में सोच रहे हैं, जिसका नाम हम लोग ने अभी रखा नहीं है, अभी इसको Britcoin बोल रहे हैं। ठीक, और इसमें देखिए क्यों ये सोचा जा रहा है, बैंक ऑफ इंग्लैंड, ठीक है, और ट्रेजरी, ये दोनों लोग मिलके सोच रहे हैं कि हमें आंकलन करना चाहिए कि डिस्ट अगर सेंट्रल बैंक के द्वारा कोई digital currency लाई जा रही है तो उसके क्या-क्या लाभ हो सकते हैं। समझ में आया? ऐसा क्यों सोचा जा रहा है? क्योंकि कोरोना वायरस आ गया है, लोग कैश में पेमेंट नहीं कर रहे हैं, ज़्यादातर लोग क्या है ऑनलाइन पेमेंट कर रहे हैं। ठीक, तो वो, वो कह रहे हैं कि हम एक Britcoin ले आते हैं भाई, जो कि कार्ड पेमेंट जो होते हैं, ठीक, online internet banking, mobile banking, इसके अलावा एक Britcoin भी ले आए तो, और कोरोना वायरस की वजह से जो है कैश में पेमेंट कम हो रहा है, तो हम धीरे धीरे ये कार्ड पेमेंट और इन सबको भी सपोर्ट मिल जाएगा digital currency के थ्रू। ठीक, और उनको ऐसा मानना भी है कि दो कुछ अगले दशक तक दस में से सिर्फ एक ही कैश ट्रांजेक्शन होगा, ऐसा मानना है। तो Britcoin जो एक कार्ड सिस्टम जो हो गया, जो ये कार्ड के थ्रू ऑनलाइन बैंकिंग, इन सब का सपोर्ट सिस्टम बन जाएगा। digital currency हम इसलिए बना सकते हैं जिसका नाम Britcoin ये लोग कह रहे हैं। तो ये पूरा कॉन्सेप्ट है इसके पीछे, और ये चीज़ें सिग्निफिकेंस यही है कि नई फॉर्म हो जाएगा डिजिटल मनी, हाउस होल्ड इसको यूज़ करेंगे, बिजनेस यूज़ करेंगे। ठीक, और ऐसा नहीं है कि हम कैश और बैंक डिपॉजिट हटा देंगे, ये इनके साथ में रहेगा, ठीक है, साथ साथ मौजूद रहेंगे। digital currency क्या होती है? इलेक्ट्रॉनिक मनी है। ठीक, सारी digital currency जो है वो मतलब digital currency ऐसे, इसमें क्रिप्टो करेंसी भी हो सकता है, वर्चुअल करेंसी भी हो सकता है। क्रिप्टो करेंसी जैसे बिटकॉइन हो गया, डॉज कॉइन हो गया, ठीक, बैंक और, और एक सेंट्रल बैंक digital currency भी होती है, जैसे कि यहाँ पे बताया जा रहा है। ठीक, digital currency जो है सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में होती है और इसको कई जगह एक्सप्लोर भी किया जा रहा है और कई जगह जो है इम्प्लीमेंट भी कर दिया गया है। ठीक, जैसे बहामाज नाम का जो है, बहामाज आप लोगों ने सुना होगा आइलैंड है, बताइए कौन से महासागर में होता है ये। बहामाज में ऑलरेडी जो है वहाँ पे digital currency वो ला चुका है। ठीक, चाइना भी कुछ अपने प्रोविंस में, स्टेट में चला रहा है, अभी बताऊंगा इसके बारे में।
तो ये चीज़ें एक्सप्लोर करने वाली बात है, इम्प्लीमेंट भी कई जगह हो चुकी है और Britcoin मतलब की सफलता को देखते हुए लोग जो है इस digital currency की तरफ बढ़ रहे हैं। अच्छा, इसके पीछे एक ब्लॉकचेन technology होती है जिसको मैंने पिछली बार भी बताया था और ये क्वेश्चन आया भी था एग्जाम में UPSC के। तो इस तरीके की science एंड technology में जो फ्रंटियर टेक्नोलॉजीज होती हैं उससे संबंधित मैं अभी पेड ग्रुप में जो है वो भी कराऊंगा, पूरे नोट्स के साथ साथ टेस्ट भी होगा, ठीक, ताकि आप लोगों को science एंड technology से कोई भी क्वेश्चन गलत ना हो, ठीक। हाउएवर digital currency जो है यहाँ पर UK के द्वारा जो सोची जा रही है वो Britcoin से अलग होगी, क्योंकि ये स्टेट सेंट्रल गवर्नमेंट जो है उसको निकाल रही, ना कि कोई ऐसी, जैसे Britcoin क्या है वो किसी गवर्नमेंट के कंट्रोल में नहीं है, किसी लॉ के कंट्रोल में नहीं है। इसके लाभ क्या है, कार्ड पेमेंट का बैकअप की तरह मिल जाएगा और ये सो इनको लग रहा है कि अगले डेकेड तक दस में से सिर्फ एक कैश पेमेंट होगा, तो ट्रेडिशनल जो है पेपर मनी काफ़ी कम यूज़ होगा, तो हम digital currency भी ला जाएँ, कार्ड पेमेंट, इंटरनेट बैंकिंग वो भी चलता रहे। इस तरीके का जो करेंसी है कहाँ कहाँ यूज़ हो रहा है, बहामाज में तो चालू हो गया यूज़ इसका, चाइना में कुछ सिटीज़ में हो रहा है, स्वीडन में वो कह रहा है कि 2026 तक हमारी अपनी digital currency होगी, और यूरोपियन सेंट्रल बैंक जो है वो ये कह रहा है कि अगले चार साल में हमारा इलेक्ट्रॉनिक यूरो आ जाएगा। ठीक, समझ में आई बात। और इसी के साथ साथ ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, digital currency वाला क्वेश्चन आ सकता है इस पर। अगला जो हमारा टॉपिक है बहुत ही सिंपल सा, India और Germany के बीच में एक समझौता हुआ है कि पानी में जो मरीन वाटर है, समुद्री पर्यावरण environment है, उसमें प्लास्टिक को ना जाने दें जो शहरों से जा रहा है। ठीक, जैसे कानपुर है, कानपुर से क्या होता है कि भैया कई सारी टेनरीज हैं प्लास्टिक और प्लास्टिक जो है, यहाँ पे इनका उद्देश्य ये है समझौते के अंदर कि हम ऐसा नहीं है कि वहाँ वो जहाँ पे रिवर जो है मीट हो रही है आपकी बे ऑफ बंगाल में मान लीजिए जा रही है, मरीन environment में समुद्री पर्यावरण में जा रही है, तो वहाँ पे हम इसको कैच करें। हम बल्कि जहाँ से सोर, जहाँ से ये उत्पन्न हो रहा है ये प्लास्टिक का पोल्यूशन, वहीं पर रोक दो। ये इनका मेन मोटिव है यहाँ पर। और यानी कि कुछ हम सिटीज़ से जहाँ से सोर्स ये है जो प्लास्टिक पोल्यूशन को, उसको वहीं पे रोक देंगे ताकि पर्यावरण जो समुद्री पर्यावरण है वो गंदा ना हो। इसमें भारत की तरफ से देखिए ministry of housing and urban affairs हैं, Germany की तरफ से जी आई जी, अजीब सा नाम है देख लीजिएगा, जी एम बी एच India है, और इसी के साथ साथ जो है आपका न्यूक्लियर सेफ्टी, इन लोग के बीच में agreement हुआ है और टेक्निकल कोऑपरेशन मतलब तकनीकी जो है इसमें सहयोग होगा। और इसका नाम है Cities combating plastic के लिए इसका शीर्षक जो है वो प्लास्टिक जिसके उन्मूलन के लिए सारे शहर संघर्ष कर रहे हैं। ठीक, वहाँ धीरे धीरे समुद्री पर्यावरण में पेश कर प्रवेश कर रहा है, तो हम उसको रोकेंगे, मतलब ये चीज़ है। वर्चुअल सेरेमनी हुई थी। अब देखो अब इस पर ये ऐसे भी आप लोग लिख सकते हो, ये एक ऐसे का टॉपिक है, प्लास्टिक बून है या बेन है। जब इसको जब ये आया था, जब ये technology आई, डिस्कवरी हुई प्लास्टिक, तो लोगों ने कहा अरे वाह इतना सस्ता, इतना रिलायबल, इतना ड्यूरेबल, इतना हम लोग जो है इसको इसको स्टोर कर सकते हैं, इससे देखो पानी से भी बच सकते हैं, ठीक। उस समय ये बून लगा लोगों को, अरे यार आविष्कार हो गया बहुत बेहतरीन। लेकिन इसका इतना ज़्यादा यूज़ हो गया कि अब ये इस समय देखो प्लास्टिक पोल्यूशन हो गया है, फूड चेन में हमारे आने को तैयार हो गया है, पूरा एयर पोल्यूशन होता है इसको जलाने से, पूरा सॉइल पोल्यूशन होता है, तो समझ रहे हो उस समय ये बूंद था, अब ये बेन हो गया है। तो ये कौन से सौ में आया? ये इस तरीके से आप सोचा करो, ये essay का पॉइंट आ सकता है, या फिर science एंड technology से रिलेटेड कोई essay है तो आप इसमें technology कैसे आ, हम उसका पॉजिटिव निगेटिव भी हो सकता है, ethics के पेपर में भी आप डाल सकते हो उसे कि ओवर यूज जो कंज्यूमरिज्म है ना, कंज्यूमरिज्म जिसको environment और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स में भी इस पॉइंट को डाला सकता है, ठीक। तो मल्टीपल तरीके सोचिए, इंटरलिंकिंग करके सोचिए, दिमाग के चक्षु खुलेंगे। इसके बारे में अगर जाना जाए तो क्या है कि प्रोजेक्ट का आउटकम यही है कि स्वच्छ भारत अभियान जो शहरी है उसका ये कंपोनेंट है, और सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट जो होगा, जो आपका ठोस अवशेष प्रबंधन है, और जो मोदी जी कहते हैं कि हम सिंगल यूज़ प्लास्टिक को 2022 तक ख़त्म कर देंगे। सिंगल यूज़ प्लास्टिक क्या होती है? ऐसी प्लास्टिक के मतलब मान लीजिए कोई जो आप पन्नी उन्नी यूज़ करते हो, वो एक बार यूज़ होती है फिर ख़राब हो गई, तो उसको सिंगल यूज़ प्लास्टिक बोलते हैं। ऐसी प्लास्टिक को 2022 तक हमें वो करना है, क्या है, ख़त्म करना है। जर्मनी देखो, जर्मनी में कई सारे कैनाल कैनाल बने हुए हैं, जैसे हमारे यहाँ केन बेतवा वाला भी चल रहा है ना, केन बेतवा आप लोगों ने काफ़ी इसमें बवाल भी हुआ था। उसी तरीके से जर्मनी में और बाकी जगह यूरोप में भी जो है कई सारे कैनाल बने हुए हैं। इसमें ट्रांसपोर्ट अच्छा होता है, सस्ता होता है, environment को भी कम नुकसान होता है, और जो है इससे इंडस्ट्रीज़ को काफ़ी ज़्यादा हुआ। तो देख रहे हो कैनाल है। अब जर्मनी की कई सारी जो रिवर्स हैं देख लेते हैं, डनूबे इंपॉर्टेंट है, ठीक, आपका वेसर हो गई, आपकी आपका राइन रिवर हो गई, ठीक, राइन रोन आप लोग ने सुना होगा, ठीक, लग्जमबर्ग ये इसके बगल में होगा, चेक रिपब्लिक हो गया, पोलैंड हो गया, बाल्टिक सी, नॉर्थ सी। बताइए ब्लैक सी कहाँ है और इसको कौन कौन सी कंट्रीज जो है वो एनसर्कल करती हैं, सराउंड करती हैं, कौन कौन सी टच करती हैं, ठीक। तो ये छोटी सी मैपिंग थी जर्मनी की। और इसमें देखिए जॉइंट डिक्लेरेशन हुआ है जर्मनी और इंडिया के बीच में 2019 में एक हुआ था joint declaration prevention of marine litter, ठीक, समुद्री अवशिष्ट की रोकथाम, उसके अंतर्गत ये काम हो रहा है यहाँ पर। और जो प्रोजेक्ट है उसका एम यही है भाई साहब कि हम प्लास्टिक को जो है समुद्री वातावरण में नहीं घुसने देंगे। इसके लिए नेशनल लेवल पे भी काम होगा, ministry of housing and affair urban affairs काम करेगा, और ये सेलेक्ट करेगा कुछ स्टेट्स। कौन कौन से स्टेट्स हुए हैं यहाँ पे सेलेक्ट? देखिए आपका उत्तर प्रदेश, केरला, अंडमान निकोबार आइलैंड, ये यूनियन टेरिटरी है। इसमें सिटी कौन कौन सी सेलेक्ट की गई हैं? कानपुर, कोची और पोर्ट ब्लेयर। पोर्ट ब्लेयर कहाँ है? अंडमान निकोबार पे। और ये तीन साढ़े तीन साल के लिए काम किया जाएगा। आपका स्वच्छ भारत मिशन अर्बन जो है इसके अंतर्गत ये काम किया जा रहा है। इसमें यही है कि प्लास्टिक लिटर जो है उसको सोर्स पे ही रोका जाए, ये नहीं कि जब वहाँ पहुँच गए तो वहाँ पे छन्नी लगा के रोक रहे हैं। और इसमें एंड करना है हमें कि अब इसकी वजह से क्या होगा, सिटीज़ में लोग प्लास्टिक को कलेक्शन, ये सी एस एम करना चालू कर देंगे। सी एस एम क्या है? कलेक्शन, सेग्रीगेशन एंड मार्केटिंग। ठीक, आप जैसे घर में आप कलेक्ट करते हो तो आपको जो आ, ऐसा वेस्ट है जो बायोडिग्रेडेबल है, ठीक है ना, अपने आप जो है जो ख़त्म हो जाता है, पर्यावरण में मिल जाता है, जो तो वो उसको अलग करना चाहिए, और जो लॉन्ग टर्म मतलब नहीं बायोडिग्रेडेबल है उसको अलग करना चाहिए, सेग्रीगेशन इसे कहते हैं। फिर इसके बाद कलेक्शन होना चाहिए, फिर मार्केटिंग होना चाहिए। जो प्लास्टिक वेस्ट है उसको बेचा भी जा सकता है। इससे क्या होगा कि वाटर बॉडीज़ में प्लास्टिक को नहीं फेंका जाएगा और मरीन वेस्ट में हैंडलिंग करने में भी आसानी होगी। इसके जो इम्पैक्ट है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, समझ लीजिए। जो मरीन लिटर है ये आपका एक्वेटिक जो इकोसिस्टम होता है, पारिस्थितिकी तंत्र होता है, उसको काफ़ी नुकसान पहुंचा सकता है। आपका जो फिशरीज़ हैं, टूरिज्म इंडस्ट्री है, उनको काफ़ी, अब देखते हो जाके प्लास्टिक वेस्ट पड़ी हो आपको जाने का मन नहीं करेगा, वैसे भी इंसान जहाँ पहुँच जाए, इसलिए इको टूरिज्म पे काफ़ी दूर जोर होना चाहिए। और जो है पॉल्यूटर पे प्रिंसिपल भी होना चाहिए, सीसीटीवी लगाने चाहिए, सब लोग देख रहे हो। मतलब कई सारी जगहों पे ऐसा भी है कि जितने आप लेके जाते हो प्लास्टिक के रैपर्स, वो वापसी में गिने भी जाते हैं कि भैया आप लोग वापस अपना लेके आए हो कि फेंक के तो नहीं आ गए हो। तो ये सारे जो है लगाने पड़ेंगे काम। ऐसे सोल्यूशन आपके दिमाग में आने चाहिए। काफ़ी जो है सकारात्मक जो है अप्रोच आपको डेवलप करना पड़ेगा। इसके साथ ही साथ जो पब्लिक हेल्थ पे भी काफ़ी दिक्कत आती है प्लास्टिक की वजह से। क्यों? माइक्रो प्लास्टिक जो होता है, जो आजकल फेस वॉश और उन सब में आ रहा है कि अरे तुरंत देखो अभी त्वचा ऐसी निखारेंगे कि बिल्कुल जो है वो बेहतरीन हो जाएगा, उसमें माइक्रो प्लास्टिक डाल देते हैं, तो उनकी वजह से फूड चेन में भी जाने की जो है नुकसान हो रहे हैं। अभी हाल फिलहाल में देखा जाए तो प्लास्टिक वेस्ट जो है हमारे ओशियन जो महासागर हैं, मरीन इकोसिस्टम में काफ़ी बढ़ गया है। इसका क्यों क्यों बढ़ा है? क्योंकि जानते हो क्यों? क्योंकि प्लास्टिक का ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन हो रहा है। काफ़ी ड्यूरेबल सिंथेटिक कहते हैं ना, या प्लास्टिक रखे रहो कितने साल सड़ती ही नहीं है, ये बोलते थे ना, आप देख लो वहीं सड़ा रहा है हमें। और इसका ये है पब्लिक और पॉलिसी मेकर जो है, जो नीति बनाने वाले हैं, उनको काफ़ी अलार्मिंग लग रहा है ये। और इसका एस्टिमेट किया गया है कि पंद्रह से बीस परसेंट जो ऑल प्लास्टिक्स है वो ओशियन में जाता है रिवराइन इकोसिस्टम के थ्रू। मतलब जो पॉल्यूटेड रिवर्स है उसमें मतलब प्लास्टिक जो है डाली जाती है, वहीं फिर समुद्री वातावरण में पहुंच जाता है। पंद्रह से बीस परसेंट प्लास्टिक इस तरीके से पहुंच रहा है और नदियों के बहते पानी के जरिए पहुंच रहा है, ये बताया जा रहा है। और इसमें ये भी एक रोचक तत्व मुझे लगा, तो मैंने कुछ लिस्ट दी है यहाँ पे रिवर की, अलग से जोड़ी है आप लोगों के लिए, कि नब्बे प्रतिशत जो है जो दुनिया के सबसे मोस्ट पॉल्यूटिंग रिवर्स हैं वहाँ से जा रहा है, ठीक, जिसमें से दो जो है भारत में है। यहाँ पे गंगा और ब्रह्मपुत्रा की बात करिए कि मैंने एक कंजर्व एनर्जी सेव करके एक था, वहाँ से लिस्ट निकाली, तो ये दुनिया की उन्नीस जो है सबसे मोस्ट पॉल्यूटिंग रिवर्स हैं, जिसमें गंगा हमारी जो है सबसे ऊपर है। सीताराम ये जो है ये भी बहुत गंदी है, इंडोनेशिया की है, येलो रिवर चाइना की है, सरनो बुरी गंगा ये बांग्लादेश की है, इसमें यमुना का नाम भी है। हालांकि मुझे इस वाली लिस्ट में नाम ब्रह्मपुत्रा का नहीं मिला, ठीक। तो इस वाली रिवर्स ये कहाँ कहाँ पे हैं देखिएगा। इंडस रिवर आपके पाकिस्तान की होगी, रिवर डनूबे अभी कहाँ हम लोगों ने देखी थी बताइए, अभी देखी है, इसका तो यहाँ कमेंट करना पड़ेगा, ठीक। तो इसी साथ साथ जो है काफ़ी हम लोग environment काफ़ी सारे अच्छे अच्छे पढ़े टॉपिक, लेकिन जो हमारा फेवरेट सेक्शन होता है हर दिन उसको कहते हैं हम लोग कॉमन है एस पी सी। इसमें लोग सिर्फ पढ़ते नहीं, पढ़ के किस तरीके से एग्जाम में क्वेश्चन को सही करना चाहिए, क्या क्या ट्रिक लगानी चाहिए वो यहाँ समझते हैं। देखिए, जन अनुशासन पखवाड़ा, जन अनुशासन पखवाड़ा से संबंधित कौन से स्टेटमेंट सही हैं? ओडिशा सरकार ने कोरोना मामले में जो है तेजी से वृद्धि के बाद जन अनुशासन पखवाड़ा लगाया है और जो है ये सार्वजनिक अनुशासन पखवाड़े की घोषणा की है। तो देखिए ये वाला स्टेटमेंट सही है कि गलत है? अगर कोई भी राजस्थान से तुरंत इसको सही बता देगा कि ये उड़ीसा नहीं बल्कि राजस्थान से है, और यहाँ पे सही पूछा गया तो पहला स्टेटमेंट गलत, तो ये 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 गलत, बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। लेकिन चलिए हम लोग पढ़ लेते हैं। ये एक्सटेंशन है, वीकेंड कर्फ्यू था पहले राजस्थान में, अब उसको बढ़ाना आगे तो उन्होंने जो है जन अनुशासन पखवाड़ा कर दिया। जैसे पिछली बार हम लोग तो थाली पिटवा के जो है फिर पूरा लॉकडाउन कर दिया गया था चार पाँच महीने, वैसे ही है धीरे से जो है जनता को जो है पहले कुछ कार्य दो फिर जनता को परेशान करो। अच्छा, यहाँ पे लॉकडाउन का नाम नहीं यूज़ किया गया है, ठीक। ये एक तरीके से जन अनुशासन पखवाड़ा जो है ये पैकेजिंग है लॉकडाउन की, लॉकडाउन की जगह ये नाम रखा गया। तीन मई से जो है ये तक रहेगा, ये वाली बात है, राजस्थान गवर्नमेंट ने किया है। कोरोना वायरस तेजी से बढ़ गया इसके लिए। अगला जो टॉपिक है हमारा defence से संबंधित है, ध्रुव एम के थ्री, इससे संबंधित कौन से स्टेटमेंट सही हैं? देखिए, स्वदेशी रूप से डिजाइन और विकसित एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर, ठीक, हमारे यहाँ भारत में बना है एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर जिसका नाम है ध्रुव। ये ट्विन इंजन है, बहुत सारे इसके बहु रोल हैं और मल्टी मिशन है, न्यू जनरेशन है, हेलीकॉप्टर है। इसका साढ़े पाँच टन का वेट है। तो ये स्टेटमेंट सही है कि गलत है? सही पूछा गया है, तो देखिए ये स्टेटमेंट सही है। अब देखिए दूसरा स्टेटमेंट ये कहता है कि ये जो मल्टी रोल चॉपर है इसमें शक्ति इंजन लगा हुआ है जो कि डीआरडीओ ने बनाया। तो समझ लेना शक्ति इंजन जो है वो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने बनाया, एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने बनाया, ना कि डीआरडीओ ने बनाया। इसलिए सेकंड स्टेटमेंट गलत हो गया। सेकंड स्टेटमेंट आप देखो किसमें किसमें था, ये इसमें नहीं हो सकता, इसमें नहीं हो सकता, इसमें नहीं हो सकता। ऑप्शन तो बी ही होगा, लेकिन फिर भी थर्ड वाला हम पढ़ लेते हैं। इंडियन नेवी स्क्वाड्रन जो है तीन सौ तेईस, इसमें इसको जो है कमीशन कर लिया गया है इंडियन नेवी के द्वारा। तो ये थी चीज़। मल्टी रोल चॉपर, इसमें शक्ति इंजन जो है वो आपका एच एल ने बनाया है और ये एम के वन से ज़्यादा अच्छा है। सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन जो होते हैं इसमें काफ़ी लो विजिबिलिटी होती है, तो वहाँ पे ये काफ़ी कार कामगर होगा। इसमें zero point milli zero point seven millimetre की बंदूक भी है जो कि लिमो यानी कि लो इंटेंसिटी मैरीटाइम ऑपरेशन जो होते हैं उसके दृष्टिकोण से विशाल क्षमता प्रोवाइड करेगा। तो आज का कैसा लगा आप लोगों को सेशन? मुझे लगता है बहुत ही ज़्यादा आज लाभदायक रहा है। इसी तरीके से रोज़ अगर आप लोग जो है बैकग्राउंड से और सारी चीज़ें environment के, आर्ट एंड कल्चर के, economy के, international relation के और देखो ये defence से रिलेटेड, स्कीम से रिलेटेड सारे बेहतरीन तरीके से आप लोग कर रहे हो, ठीक, तो इसको आप लोग रोज़ जो है रोज़ सुबह छः बजे देख सकते हैं हमारे साथ में। अगर आप लोग को अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। अगर आप लोग को नहीं अच्छा लगता है तो प्लीज़ डिसलाइक करिए और बताइए कि क्या आपको नहीं अच्छा लग रहा है। ठीक, अगर आप लोग को हमारा जो है UPSC का कंप्लीट पेड ग्रुप और EPFO का भी कंप्लीट पेड ग्रुप या फिर सिर्फ टेस्ट सीरीज़ अगर पेड ग्रुप ज्वाइन करने हैं तो eight five six four double eight zero five six zero nine six nine six zero double six zero eight nine पे आप लोग कॉल कर सकते हैं। चलिए आप लोग से कल फिर से मुलाकात होगी सुबह छः बजे, तब तक आप लोग से लेते हैं अलविदा। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है, वंदे मातरम।